onlyprofit.com में आपका स्वागत है। आइए आज मैं आपको triangle pattern के बारे में इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि प्राइस का स्ट्रक्चर कैसे बिहेव करता है और आप अगर सही तरीके से ट्रेड करें तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए देखिए, जो triangle pattern होते हैं, मेनली तीन प्रकार के triangle pattern हम प्राइस स्ट्रक्चर में स्टडी करते हैं। एक आपका हो गया सिमेट्रिकल ट्रायंगल, एक असेंडिंग ट्रायंगल और एक डिसेंडिंग ट्रायंगल। तो इस वीडियो में हम सिमेट्रिकल ट्रायंगल के बारे में स्टडी करेंगे, बाकी असेंडिंग और डिसेंडिंग ट्रायंगल के बारे में हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे। तो देखिए, ट्रायंगल में पैटर्न में होता क्या है कि प्राइस इस प्रकार से आपका एक कोई रेंज में रहता है। जैसे मान लीजिए कि कोई एक रेंज इस प्रकार से हुआ, ये ट्रायंगल का आकृति आपका समझ में आ गया। अब क्या करेगा कि प्राइस इसी के बीच में रोटेट करता हुआ रहेगा, इस प्रकार से आएगा, फिर से हाई को टच करेगा और इस प्रकार से। तो सिंपली आपको दिख रहा है कि ये ट्रायंगल है। तो इस प्रकार से ये, अब सिमेट्रिकल में क्या होता है कि देखिए स्लोप जो होता है दोनों साइड में ऑलमोस्ट सेम होता है। अब देखिए फिक्स कोई भी चीज नहीं हो सकता है, ठीक है। प्राइस स्ट्रक्चर है तो उसमें आप फिक्स मत समझ के चलिए कि एकदम स्लोप बराबर, इसीलिए हमने ये स्लोप को पूरा थोड़ा सा ऊपर नीचे भी रखा है। बस आपको ये चीज समझना है कि किसी रेंज में प्राइस फंसा हुआ है और हाई जो है ऊपर वाला जो हाई है वो नीचे की तरफ शिफ्ट होते जा रहा है। जैसे ये देखिए, ये आपका हाई था, फिर नीचे दोबारा जब हाई बना तो इस हाई से नीचे तो बना, फिर हाई बना तो इससे नीचे बना, और लो जो है ऊपर की तरफ शिफ्ट होते जाएगा। तो ये आपका सिमेट्रिकल ट्रायंगल हो जाएगा। अब इस सिमेट्रिकल ट्रायंगल को आप कैसे ट्रेड करेंगे, तो ये जो ब्रेकआउट होगा, जब ब्रेकआउट होगा ऊपर की तरफ तब आप ट्रेड करेंगे, या फिर ब्रेकडाउन होगा तब भी आप ट्रेड करेंगे। उसके बारे में एडवांस तरीके से हम बताएंगे आपको, आप वीडियो में बने हुए रहिए। अब देखिए इसमें टारगेट आपका क्या बनेगा, टारगेट आपका ये जो सिमेट्री जो ट्रायंगल है इसका जो स्टार्टिंग का जो एरिया होगा उसका जितना डिस्टेंस होगा, ये जो डिस्टेंस आपका हुआ यही डिस्टेंस आपका ऊपर की तरफ अगर ब्रेकआउट होगा तो टारगेट बनेगा और नीचे की तरफ ब्रेकडाउन होगा तब टारगेट बनेगा। ये मान लीजिएगा अगर 10 पॉइंट का है तो आप 10 पॉइंट का टारगेट ऊपर की तरफ भी बनेगा आपको और नीचे की तरफ भी 10 पॉइंट का टारगेट बनेगा। अब ये ऊपर या नीचे में आप कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि triangle pattern ही कंफ्यूजन का स्टेट है। क्योंकि जब प्राइस में triangle pattern ही बनता है ना तो वो कंफ्यूजन होता है, बायर्स भी कंफ्यूज होते हैं और सेलर्स भी कंफ्यूज होते हैं, तभी triangle pattern बनता है। दोनों साइड रस्सा कसी होता है, खींचने की कोशिश करते हैं और जिस साइड वाले जीतते हैं उस साइड में प्राइस का मूवमेंट होता है। और एक चीज और बताना चाहूंगा कि इसमें जो मूवमेंट होता है वो काफी तेज होता है। प्राइस का मूवमेंट, जैसे कि यहाँ पे इस रेंज में फंसा हुआ है तो ये जो मूवमेंट आएगा तो ये जो मान लीजिए कि ये 5 घंटे से प्राइस चल रहा है इस रेंज में, तो 2 घंटे में ही टारगेट आपका अचीव हो जाएगा।
सिमिलर टाइप से आप देख सकते हैं, जितना मतलब जितना ये प्राइस जितना टाइम लगा है इस रेंज को बनाने में, उसके आधे टाइम में ही आपका टारगेट आ जाएगा और तेजी से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप ऑप्शन बाइंग करके भी प्रॉफिट बना सकते हैं। अब इसको हम एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से चार्ट में ये शो होगा। तो मान लीजिए कि देखिए प्राइस कोई अप ट्रेंड में इस प्रकार से आ रहा है। अब प्राइस अप ट्रेंड में आते आते क्या हुआ कि कोई एक रेंज में फंस गया और यहाँ से हाई और लो में कंफ्यूजन स्टार्ट हो गया। यानी कि ये देखिए हाई, अब ये सेकेंड हाई बना तो इस हाई से नीचे बना, फिर ये थर्ड हाई बना तो इससे नीचे बना। इसी प्रकार से लो देखिए ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। अगर आप trendline ड्रॉ करेंगे तो ये देखिए trendline आपका इस प्रकार से trendline आपका क्लियरली एक triangle pattern शो करने लगा। तो इस प्रकार से आप सिमेट्रिकल ट्रायंगल को फाइंड करेंगे चार्ट में और इसका जब ब्रेकआउट हो, होगा तब आप ट्रेड करेंगे। जैसे मान लीजिए कि इसका ब्रेकआउट हो गया ऊपर की तरफ, इस लाइन को ब्रेक किया तो फिर ऊपर की तरफ का इस प्रकार से टारगेट बनेगा। अब इसमें टारगेट क्या क्या बनेगा, ये जो डिस्टेंस ये बनेगा, लेकिन आप ट्रेडिंग करेंगे तो कैसे करेंगे, आप स्विंग जो ये है ना, इस इन स्विंग्स को भी ध्यान में रखेंगे और इन पे आप कुछ प्रॉफिट बुक करते रहेंगे। ठीक है, हो सकता है कि मूवमेंट आपका वन वे ही बन जाए, लेकिन अगर नहीं बनता है
तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे कि प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करते रहेंगे। प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका यह है कि जैसे ही प्राइस रेजिस्टेंस के पास आता है, जैसे ये रेजिस्टेंस आपका है, इस रेजिस्टेंस के पास प्राइस आता है तो आप पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे, फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का आप यूज करेंगे, कॉस्ट पे स्टॉप लॉस ले आएंगे, या फिर आप सेफ स्टॉप लॉस अगर रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। ये जो trendline होगा नीचे वाला, इसका आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अगर नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हुआ है तो नीचे का स्टॉप लॉस ये बनेगा, या फिर स्विंग लो जो है, जो पिछल का, जो पीछे वाला जो स्विंग लो होगा वही आपका स्टॉप लॉस की तरह काम करेगा। ऊपर की तरफ जो टारगेट था वही बनेगा आपका। एक और एडवांस चीज मैं आपको मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आप ट्रेंड के डायरेक्शन में, जैसे कि ऊपर की तरफ का है ट्रायंगल बना है, तो ट्रेंड के डायरेक्शन में आप अच्छी क्वांटिटी के साथ ट्रेड करेंगे जितना आप करते हैं, और अगर ट्रेंड के अगेंस्ट में अगर आपको ट्रेड मिलता है, यानी कि ये इसका ब्रेकडाउन नीचे की तरफ होता है, इधर की तरफ, तब आप क्वांटिटी को काफ़ी कम कर लेंगे, 50% क्वांटिटी में आप ट्रेड करेंगे तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट बनेगा। अब एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसके अलावा देखिए एग्जाम्पल्स में आपको रेगुलर बेसिस पे लाइव मार्केट का लाइव चार्ट पोस्ट करते रहता हूं अपने टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। और इसके अलावा एक चार्ट मैं आपको दिखाई देता हूं अभी, जैसे आपको ज़्यादा क्लियर समझ में आए। ये देखिए,
सिंपली देखिए कि ये कितना अच्छा से सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना है और इस ट्रायंगल का जब ब्रेकआउट हुआ तो ऊपर की तरफ जो टारगेट इसका देखिए ये कितना है आपका 2040 है और ऊपर की तरफ कितना है ये, ये आपका 2100 है। तो 60-65 पॉइंट का टारगेट। अब यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद देखिए, ब्रेकआउट के बाद देखिए 2000 पे ब्रेकआउट हुआ है 2100 पे, और इसने हाई लगाया 2160 का। तो ये जो 60 पॉइंट का टारगेट है वो इजीली अचीव हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आप ट्रेड करेंगे तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट इसको आपको triangle pattern में देखने के लिए मिलेगा। और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस प्रकार का इंफॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पे जो अपडेट होता है वो आपसे मिस ना हो।